हाँ जी बच्चों, कैसे हो आप लोग? आ, एक क्वेश्चन आया था, स्पेशली आज जो मैं आया हूँ वो क्वेश्चन के लिए आया हूँ। PORTFOLIO MANAGEMENT का जो बात कर रहा हूँ वो बात कर रहा हूँ ओल्ड सिलेबस में एक क्वेश्चन आया था। वो क्वेश्चन ना तो प्रैक्टिस मैनुअल में था ना ही स्टडी मटेरियल में था। तो बहुत सारे बच्चों का फ़ोन आया कि सर वो क्वेश्चन करवा दीजिए। एक्चुअली वो नया क्वेश्चन था, मैं सीधी सीधी बात करूँ तो वो क्वेश्चन डिस्कशन करने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले एक बात मैं आपसे बताना चाहता था कि बीच में मैंने अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर वीडियो वगैरह अपलोड किया था। शायद मुझे ऐसा लगा था कि उससे जुड़ जाना चाहिए, पर अभी जो करंट सिचुएशन है इसमें मैं अनअकैडमी में नहीं हूँ, मैंने ज्वाइन नहीं किया। ठीक है, बहुत सारे बच्चों का फ़ोन आता है सर आप कहाँ हो, आप अनअकैडमी में अभी हो कि नहीं हो? मैं नहीं हूँ बेटे। ठीक है, तो चलो क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन पे जाते हैं और वो क्वेश्चन है ये, ये वाला क्वेश्चन है जो कि आया हुआ था ओल्ड सिलेबस में PORTFOLIO MANAGEMENT का। नया क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन ना तो आपको पीएम में मिलेगा ना एसएम में मिलेगा। क्वेश्चन भी है, और क्योंकि आप लोगों के पास टाइम कम है तो मैं उसका जो सॉल्यूशन है वो करवा नहीं रहा हूँ, वो ऑलरेडी पीडीएफ है, उसी के थ्रू मैं डिस्कशन करूँगा। देखते हैं क्वेश्चन क्या है। लिखा था return of a portfolio A and market, मतलब portfolio A दिया है और मार्केट दे रखा है। ठीक है जी, कोई दिक्कत की बात नहीं। portfolio मतलब सिक्योरिटी बोल दूं चलेगा, सिक्योरिटी का रिटर्न दिया, मार्केट का रिटर्न दिया। जनरली ये काम किस काम आता है, beta निकालने के काम आता है, अगर ऐसी इंफॉर्मेशन दिया हो तो, पर पता नहीं, आगे पढ़ते हैं। खास बात है उसने जो है वो monthly return दे रखा है, ईयरली ना, जैन फेब मार्च इस तरह से monthly return, पूरे बारह महीने की monthly return दिया हुआ है। ये किसका, सिक्योरिटी का portfolio का रिटर्न, और ये किसका है, मार्केट का monthly return है। ओके, और साथ में क्या दिया, स्टैंडर्ड डेविएशन दिया है। Thank God. अगर मान लो बेटी beta निकालना होता, अगर मैं कहता हूं ये इंफॉर्मेशन है, क्योंकि अभी तक जितना भी portfolio का जिनका जिनको भी नॉलेज होगा, अगर किसी portfolio का रिटर्न दिया है और मार्केट का रिटर्न दिया है तो कहीं ना कहीं beta कैलकुलेशन इन्वॉल्व होता है, ये हम अच्छे से जानते हैं। इतना तो हमको समझ में आता है। अभी मैंने क्वेश्चन क्या मांग रहा है ये तो डिस्कस ही नहीं किया और मुझे पता भी नहीं है। मैं अगर देखूं तो portfolio का रिटर्न दिया हुआ है, भले ही monthly बेसिस पे दिया है, और मार्केट का रिटर्न दिया है monthly बेसिस पे। अगर मुझसे बोले तो कि यार beta वीटा निकालो तो मैं कैसे निकालता, अगर मैं अगर अगर क्वेश्चन में होता तो मैं कुछ नहीं स्टैंडर्ड डेविएशन निकालता, इसका स्टैंडर्ड डेविएशन निकालता और beta का फॉर्मूला लगा देता।
पर यहाँ स्टैंडर्ड डेविएशन दिया हुआ है तो मैं ये मान के चल रहा हूँ ये जो स्टैंडर्ड डेविएशन दे रखा है ये भी मंथली ही दिया होगा, अगर नहीं दिया होता तो मैं निकाल लेता, अगर बीटा मांगता तो। ठीक, अभी जो सिचुएशन है ये समझ में आ गया, ये समझ में आ गया और स्टैंडर्ड डेविएशन समझ में आ गया। लिखा you are required to find out the monthly return, ठीक है जी, मंथली रिटर्न निकालना है, attributable to the sheer skill of portfolio management. बाप रे बाप, पता ही नहीं लग रहा कि मांग क्या रहा। You are required to find out the monthly return. Monthly return समझ में आ रहा मुझे, मंथली ठीक है ना, एवरेज मार देंगे मंथली रिटर्न हो जाएगा। Attributable to the sheer skill of the portfolio management, ये एक नई चीज थी। अब बच्चे अगर मैं, मैं होता तो मुझे तो समझ में नहीं आ रहा कि भैया मांग क्या रहा, समझ में नहीं आ रहा, सीरियसली बात है। अब मैं इसको क-, क्या करूं, हालांकि ये कॉन्सेप्ट ही है, फार्मा net selectivity मॉडल से क्वेश्चन है, मैं सीधी सीधी बात कर रहा हूँ जो जनरली पढ़ाया नहीं जाता, उससे कोई क्वेश्चन है ही नहीं स्टडी मटेरियल में। अब सुनोगे, अब मैं गैसिंग करूँ यहाँ से, ये एक शब्द है PORTFOLIO MANAGEMENT। अगर बात हो रही है portfolio management, manager, portfolio manager, तो फिर मुझे याद आया थोड़ा सा, यार पोर्टफोलियो मैनेजर शब्द यूज हो रहा है, पोर्टफोलियो मैनेजर का परफॉर्मेंस हम वैसे चेक करते थे, उसमें हम अल्फा का जेंसन अल्फा होता था और शार्प रेशियो होता था, बहुत सारे, बहुत सारा हम पोर्टफोलियो मैनेजर का जो परफॉर्मेंस चेक, परफॉर्मेंस का इवैल्यूएशन करते थे, ठीक है। अब यहाँ से यार उसने पोर्टफोलियो मैनेजर के विषय में तो मांगा है, ये क्या बोल रहा है, attributable to the sheer skill of the portfolio management manager. अब यहाँ से मुझे समझ में आना, जनरली मैं क्या करता, पोर्टफोलियो मैनेजर ने अपनी स्किल से कितना, अपनी स्किल को लगाकर कितना रिटर्न कमाया, ये, ये चीज मांग रहा कि अपनी पोर्टफोलियो मैनेजर ने अपनी स्किल को यूज करके कितना रिटर्न एट्रीब्यूटेबल है, ये मांग रहा है। सर क्या अगर मैं देखूं, सुनो सुनो सुनो, अगर मैं अल्फा की बात करूं, अल्फा जनरली हम क्या करते हैं, हम इसका, ये किसका रिटर्न है, पोर्टफोलियो का रिटर्न मंथली वाइज है, और ये मार्केट का रिटर्न, ये सॉल्यूशन है, मैं समझा रहा हूँ बात को, यहाँ समझ। ये जो है, ये जो मंथली रिटर्न है इनका इन्होंने एवरेज कर दिया और एवरेज ये आया 2.1825 और ये मार्केट का रिटर्न है एवरेज वन पॉइंट, एवरेज करना आता है ना भाई, डिवाइडेड बाय 12 कर देना, ये एवरेज हो जाएगा। ओके, अब अगर मैं पोर्टफोलियो मैनेजर का परफॉर्मेंस चेक करूं तो परफॉर्मेंस चेक करने के बहुत सारे तरीके, उसमें से मैं बात सिर्फ अल्फा की कर रहा हूं, ठीक है, मैं ट्रेनर रेशियो वगैरह किसी पे नहीं, मैं अल्फा की बात कर रहा हूं। और सुनो हम कैसे चेक करते थे, अल्फा कैसे निकालते, अल्फा याद करो सर, हम सी ए पी एम निकाल लगाते थे बिल्कुल। और सी ए पी एम में आगे जा रहा हूं मैं, सी ए पी एम में हम क्या करते थे, सी ए पी एम में हम के ई निकालते थे, और के ई का फॉर्मूला था R F plus R M minus R F, multiply किससे करते थे, बीटा। और सी ए पी एम से मान लो, मैं एग्जाम्पल बता रहा हूं, मान लो सी ए पी एम से रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न आया दस परसेंट, सी ए पी एम को यूज करके आया दस परसेंट, और हमारा portfolio, portfolio का एक्सपेक्टेड रिटर्न आया बारह परसेंट। एक्सपेक्टेड रिटर्न या एवरेज रिटर्न, एवरेज रिटर्न बोलो चलेगा, एवरेज रिटर्न आया बारह परसेंट, जबकि हमें रिटर्न कितना चाहिए दस परसेंट। इसको एवरेज बोलूँगा, एक्सपेक्टेड बोलूँगा तो थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगी, एवरेज कर लिया। एवरेज रिटर्न आया बारह परसेंट, मतलब हमने बारह परसेंट कमाया, जबकि जितना आपका portfolio में रिस्क है उसको देखते हुए आपको कम से कम पोर्टफोलियो मैनेजर आपको दस परसेंट कमाना था, पर आपने कितना कमाया बारह परसेंट। इट मीन्स बताइए पोर्टफोलियो मैनेजर का परफॉर्मेंस अच्छा है कि बुरा? अच्छा, क्योंकि रिस्क को, बीटा को देखते हुए जितना कमाना चाहिए था उससे आपने ज्यादा कमाया है। ठीक, क्या यहां पोर्टफोलियो मैनेजर ने अपना स्किल यूज किया है? अगर देखा जाए तो हाँ, स्किल यूज किया है, इसलिए जितना कमाना चाहिए था उससे ज्यादा कमाया। लेकिन जहां तक बात आती है, अब सर इसमें अगर इस क्वेश्चन की बात करो तो मेरे मन में एक ये, ये भी आता है कि यार अल्फा निकालो बात खत्म। लेकिन जहां बात आती है sheer skill of the portfolio manager, it means आपके प्रैक्टिस मैनुअल में एक कॉन्सेप्ट है, आपके स्टडी मटेरियल में एक कॉन्सेप्ट है जिसका नाम है फार्मा नेट सेलेक्टिविटी। अब उन्होंने क्या किया, सुनना ध्यान से, उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा कि हम निकालेंगे कितना रिटर्न कमाना चाहिए था, या हिंदी में लिख दूं समझ में आएगा, कितना रिटर्न कमाना चाहिए था, और उन्होंने ऐसे निकाला है कितना रिटर्न कमाना चाहिए था। बोले आर एफ तो ले लीजिए प्लस, ठीक है, बात समझ में आती, आर एफ। उसके बाद बोले R M minus R F ले लीजिए। सर ये तो रिस्क प्रीमियम हो गया, divided by standard deviation of market ले लीजिए और मल्टीप्लाई कर दीजिए standard deviation of portfolio. Sir ये तो कैपिटल मार्केट लाइन है। हाँ भाई हाँ, this is capital market line. समझाने की कोशिश कर रहा हूं, समझाने की कोशिश कर रहा हूं उसी एग्जांपल से।
सुनना बेटे ध्यान से, ये एवरेज रिटर्न किसका है? मार्केट का। ये एवरेज रिटर्न किसका निकला है? अपनी सिक्योरिटी का। इस क्वेश्चन में मुझे आर एफ की ज़रूरत है और यहाँ छुपा कर दिया है। What part और ये क्या है बाद में समझेंगे। Assume that risk free rate कितना परसेंट दिया है? बारह परसेंट पर एनम। तो यहाँ मंथली है तो बारह परसेंट पर एनम, तो एक महीने का कितना आ जाएगा? एक परसेंट। ये उन्होंने शुरू में ही निकाल लिया। मैं कॉन्सेप्ट समझा रहा हूँ, बस उस कॉन्सेप्ट पे ध्यान दें। तो इनका ये कहना है आर एफ वन तो हमको कमाना ही कमाना है, राइट। आर एम कितना है चेक कर लेते हैं। R M, R M, R M one point four five five eight, one point four five five eight minus one, इतना रिस्क प्रीमियम मिलता है। बिल्कुल रिस्क प्रीमियम है। कितनी रिस्क पे? तो देखो बेटे मार्केट का रिस्क कितना, 0.9498, ये दिख रहा है आपको 0.9498, 9498। तो portfolio का रिस्क कितना जरा चेक करो, वन ज्यादा रिस्क है, 1.6223, 1.6223। काश आप इसको समझ पा रहे हो। क्या समझ रहे हो? यहाँ जो बात हो रही है यहाँ टोटल रिस्क की हो रही है, आपकी सिस्टमैटिक रिस्क की बात नहीं हो रही। सिस्टमैटिक रिस्क में आपने डाइवर्सिफाई कर लिया, portfolio मैनेजर के टोटल रिस्क की बात हो रही है। और देखो कैसी हो रही है, बोले देखो साहब, portfolio मैनेजर समझा रहा है कि देखो मैंने अपना दिमाग चलाकर कितना रिटर्न मुझे कमाना चाहिए था। बोले ये देखो इतना रिस्क प्रीमियम है, क्योंकि ये portfolio मार्केट का रिटर्न है ना, इतना रिस्क प्रीमियम है, इतने रिस्क पर, इतने डेविएशन पर, तो इतने डेविएशन पे कितना रिटर्न मिलना चाहिए था। यूनिटरी मेथड है, ओके एक बार चेक कर लेते हैं। 1.4558 minus one divided by point nine four nine eight into one point six two two three plus one, तो कमाना चाहिए था 1.7785 परसेंटेज मंथली रिटर्न हमको इतना कमाना चाहिए था। ठीक, हमें, हमने जो स्टॉक सेलेक्ट किया स्टॉक्स, उसके हिसाब से हमें इतना, इतना रिस्क को, इतने रिस्क को देखते हुए, this is risk, हमें इतना रिटर्न कमाना चाहिए था। लेकिन हमने जो कमाया है वो ये कमाया 2.1825। हमने जो कमाया है वो कमाया है 2.18, कितना है, 25, 25।
हमने कमाया इतना, ये हमने कमाया और ये हमको कमाना चाहिए था। क्या portfolio मैनेजर का परफॉर्मेंस अच्छा है? हाँ अच्छा है। और उसने अपने स्किल को यूज कर कर क्या ज़्यादा कमाया है? यस। तो कितना ज़्यादा कमाया है, क्या निकाल, अल्फा जैसा ही है, बस इसका नाम है फार्मा नेट सेलेक्टिविटी मॉडल। और आंसर देखते कितना आएगा, 2.1825 माइनस 1.7785, डिफरेंस निकाल लो कितना आ रहा है, 2.1825 माइनस 1.7785, तो ये आ गया बेटे 0.404 परसेंटेज। This is the answer. मैं आपसे बोल रहा हूँ ये क्वेश्चन सर हमको कैसे पता लग रहा कि ये फार्मा नेट सेलेक्टिविटी मॉडल का है? बिल्कुल इस टॉपिक पे क्वेश्चन करवाने चाहिए और क्वेश्चन नहीं करवाए गए, मेरे द्वारा नहीं करवाए गए, बाकियों का तो मुझे पता नहीं, पर अब ये पिछले अटेम्प्ट से पहले की मैं बात कर रहा हूँ, अब तो सभी टीचर करवाने लगे ये वाला कॉन्सेप्ट। तो this is Fama net selectivity model. जब भी बोलेगा कि portfolio मैनेजर अपना स्किल यूज करके कितना एक्स्ट्रा कमाया है, it means वो portfolio मैनेजर का परफॉर्मेंस पूछ रहा है, और किस बेसिस पर, फार्मा नेट सेलेक्टिविटी मॉडल। ये आंसर निकालना। अगर मैं कहता हूँ 0.404%, अगर क्वेश्चन है you are required to find out the monthly return attributable to the sheer skill of the portfolio, जब भी बोलेगा skill of the portfolio manager, portfolio manager अपना स्किल यूज करके कितना कमा रहा है, तो आपको कैपिटल मार्केट लाइन लगाना पड़ेगा। उसमें आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले रिटर्न निकाल लीजिए, किसके हिसाब से, टोटल, टोटल रिस्क के हिसाब से, स्टैंडर्ड डेविएशन के हिसाब से, और फिर उसमें से माइनस कर दीजिए कितना कमाया, उसमें से ये माइनस कर दीजिए, आंसर आ जाएगा कि यार उसने कितना अपना दिमाग यूज करके एक्स्ट्रा कितना कमाया। ठीक है, तो ये था। हालांकि आपका जो सजेस्टेड आंसर है उन्होंने किस तरह से निकाला बात सुना सर। इसमें और एक बात, assuming the portfolio is fully diversified, इसका मतलब क्या हुआ सर? फुली डाइवर्सिफाइड का मतलब, फुली डाइवर्सिफाइड, शायद आपने portfolio मैनेजर पढ़ा, मैनेजमेंट पढ़ा तो ये तो जानते हो कि हमने इत-, इस तरह से स्टॉक में पै-, हमने portfolio management इस तरह से कर रखा है कि हमने टोटल अनसिस्टमैटिक रिस्क तो खत्म ही कर दिया, खत्म, fully dive systematic risk. It means sir इसका मतलब क्या है, मार्केट बढ़ेगा, मार्केट बढ़ेगा तो क्या portfolio जिसमें लगाया है वो भी बढ़ेगा? हाँ। कम होगा तो दो, मतलब दोनों के बीच में कोरिलेशन, किस किस के बीच में, मार्क फुली डाइवर्सिफाइड का मतलब समझा रहा हूं, किस किस के बीच में, मार्केट के बीच में और आपने जो portfolio management, मैनेजमेंट किया उसके बीच में, portfolio management आपका portfolio और मार्केट दोनों के बीच में कोरिलेशन परफेक्ट पॉजिटिव है, ये मान के चलना पड़ेगा। ओके सर ठीक है। अब से सुनो सुनो सुनो, प्रैक्टिस मैडम ने, अ, सॉरी सजेस्टेड ने कैसे कर रखा है।
नो डाउट monthly return निकालना था, monthly रिटर्न निकाला गया। Monthly रिटर्न कैसे निकाला गया, ये सबको जोड़ा हो गया, ये जोड़ लिया और डिवाइडेड बाय बारह किया तो ये आ गया। यहाँ तक तो कोई दिक्कत क्या। आगे चला तो उन्होंने कहा Average Portfolio Return, ये लिख दिया वापस, Average Portfolio Return मार्केट का रिटर्न, ये मार्केट का रिटर्न लिख दिया, portfolio Risk लिख दिया और ये मार्केट का रिस्क लिख दिया। अब आगे क्या बोल रहा हूँ सुनना ध्यान से। आगे वो ये बोल रहा है since portfolio A is fully diversified, बोले पूरी तरह से डाइवर्सिफाई है तो क्या अनसिस्टमेटिक रिस्क होगा? नहीं होगा। It can be computed with a portfolio whose beta can be found as. अब उन्होंने beta निकाला, भाई beta कैसे निकाला जाता, तो beta निकालना आपको आता है। उन्होंने कहा एक फॉर्मूला लगा है, standard deviation of market square, sorry portfolio square, standard deviation of market square और यहाँ beta स्क्वायर। ऐसा कोई फॉर्मूला था? हाँ सर याद आ रहा, सिस्टमेटिक रिस्क आंसर, उसके हिसाब से portfolio का स्टैंडर्ड डेविएशन मालूम है कि हमको, यस, स्क्वायर स्क्वायर हटा दिया, 1.6223। इसके अलावा मार्केट का स्टैंडर्ड डेविएशन दिया हुआ है कि यस 0.9498 इंटू beta स्क्वायर है तो स्क्वायर ये हट गया यहाँ से सीधी सीधी, क्या beta निकल गया? यस। और beta इन्होंने कैसे निकाला? फिर उन्होंने beta निकाला। Beta कैसे निकला होगा आप समझदार हो, 1.6223 डिवाइडेड बाय 0.9498। इस तरह से उन्होंने beta निकाला। अब beta का फॉर्मूला तो हमको पता है अच्छे से, अगर देखा जाए तो beta का फॉर्मूला क्या है, अगर मैं कहूँ beta का हमारा पुराना वाला फॉर्मूला, beta का फॉर्मूला था standard deviation of portfolio, standard deviation of market into correlation between portfolio and market, जो कि 1 है। अगर ये 1 है तो यहाँ 1 हो जाएगा, क्यों, क्यों 1 हुआ? और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ portfolio दिया है 1.6223 और 0.9498, तो सर आंसर तो फिर वही आएगा। हाँ बेटे, और आंसर कितना आ गया? आंसर आ गया one point seven zero seven zero eight, one point seven zero eight. अगर आप इस नज़र से देखोगे तो यहाँ आपको समझ में आ जाएगा, और इस नज़र से देखोगे तो ये आ गया, और इस नज़र से देखोगे तो सर ये तो फिर आपका CAPM ही तो लग गया। आप तो आप कैपिटल मार्केट लाइन की बात कर रहे थे, पर ये तो उसने CAPM लगाया। हाँ भाई, फिर उन्होंने CAPM लगाया। अगर ये CAPM है तो फिर तो अल्फा तो निकल ही गया। ये किसके हिसाब से? ये CAPM के हिसाब से। ये किसके हिसाब से? ये आपका एक्चुअल में उसने जो कमाया, तो बोलो कितना एक्स्ट्रा कमाया, 0.404। पर मैं फिर से बोल रहा हूँ, अगर, अगर सुनना ध्यान से, क्योंकि वहाँ लिखा था अगर हो सकता है कि कोरिलेशन दिया होता या जो भी, मैं आपसे बोल रहा हूँ ये अगर फार्मा नेट सेलेक्टिविटी मॉडल का क्वेश्चन है, फार्मा नेट सेलेक्टिविटी, ये CAPM क्यों लगाया वो मैं नहीं जानता, पर क्वेश्चन इस तरह से नहीं होना चाहिए था। क्वेश्चन मैंने जिस तरह से आपको करवाया उस तरह से कैपिटल मार्केट लाइन का यूज करना चाहिए था, टोटल डेविएशन का यूज। किस्मत से यहाँ अनसिस्टमेटिक रिस्क नहीं है, इसलिए सिस्टमैटिक रिस्क से काम हो गया। तो सर अल्टीमेटली ये अल्फा ही निकला, अल्टीमेटली देखा तो अल्फा ही निकला। और इनका लॉजिक क्या है, इतना कमाना चाहिए था, इतना कमाया, तो उसने अपना स्किल यूज करके कितना एक्स्ट्रा कमाया वो उसने निकाल कर रख दिया। ठीक, ये था पहला पॉइंट जो पूछा गया था। हालाँकि उन्होंने इतना इस तरह से किया। अब अगला पॉइंट, अगला क्या क्वेश्चन पूछा गया है ये दिया। पॉइंट नंबर टू बड़ी दिक्कत की बात है। पॉइंट नंबर टू में देखो क्या वो मांग रहा है। Point number two, what part of monthly return is attributable to the higher risk assumed by portfolio management. बाप रे बाप, सर ये क्या चक्कर है, पता नहीं क्या मांग रहा, अच्छे से सोचो मांग क्या रहा है actually. What part of the monthly return is attributable to the higher risk assumed by portfolio manager? पहली बात तो मुझे आपको ये समझाना पड़ेगा, पहली बात अच्छे से समझ लो, जब मैं आपको फार्मा, क्योंकि पढ़ाना ही पड़ेगा, फार्मा नेट सेलेक्टिविटी मॉडल पढ़ाऊँगा तो मुझे बताना पड़ेगा कि टोटल रिस्क की वजह से कितना एक्स्ट्रा कमाया जा रहा है, फिर ये बताऊँगा सिस्टमैटिक रिस्क की वजह से कितना एक्स्ट्रा कमा रहा है, और फिर मैं बताऊँगा अनसिस्टमैटिक रिस्क। ये सब कुछ अलग-अलग डाइवर्सिफाई करके बताना पड़ेगा, अलग-अलग निकाल कर बताना पड़ेगा। पर अब मैं उस टॉपिक पे नहीं जाना चाहता, अब यहाँ की बात कर लो। सर क्या आप मांग क्या रहा है बेटे, यही तो मेरी भी समझ में नहीं आ रहा। ये जो पॉइंट है इसमें मुझे प्रॉब्लम है। What part of monthly return is attributable to the higher risk assumed by the portfolio management? Portfolio manager ने जो हायर रिस्क एज्यूम किया, बताइए क्या पार्ट, मतलब थोड़ा सा सेट नहीं हो रहा। अब मैं आपको बता रहा हूं कि सजेस्टेड ने क्या कर रखा है। अब सजेस्टेड ने क्या सोच के, ये बेटे एम्बिगस है, यहाँ मैं कुछ भी नहीं कर पाऊंगा। तो सजेस्टेड ने क्या कर रहा है, सजेस्टेड ने ये कर रखा, यार मैंने जो रिस्क लिया है, सुनना ध्यान से, क्योंकि मार्केट और portfolio में कोरिलेशन तो परफेक्ट पॉजिटिव है, तो अभी मार्केट को छोड़ो, मैंने जो रिस्क लिया उसके हिसाब से मुझे कितना कमाना चाहिए था और कितना कमाना चाहिए था वो यहाँ नीचे।
हाँ अब सुनना बेटे, बिल्कुल ध्यान से मेरी बात समझना। ये आया था आपका, कितना आया था शायद आपके पास हो, पर मैं आपको यहाँ बता देता हूँ, वन पॉइंट कुछ आया था। हम्म, यहाँ आया था आपका 1.773, ये कुछ आया था शायद आपका, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, आप समझो 1 पॉइंट कुछ कुछ आया था। किसको देखते हुए, टोटल रिस्क को देखते हुए मुझे इतना, यहाँ लिखा हूँ शायद मैंने यहाँ लिखा हूँ, हाँ ये 1.7785, 1.7785 इतना कमाना चाहिए था, 1.7785, ठीक। किसमें, portfolio में इतना कमाना चाहिए था। क्या मान के चल रहा हूं कि यार मार्केट में जितना रिस्क है उसको देखते हुए, उसको देखते हुए, क्योंकि मार्केट का और portfolio का कोरिलेशन परफेक्ट पॉजिटिव है, दोनों वन है, मार्केट भी तो डाइवर्सिफाई है और मेरा portfolio वो भी डाइवर्सिफाई है, तो मुझे कितना कमाना चाहिए था, मुझे कमाना चाहिए था 1.7785, जबकि मार्केट वाले कितना कमा रहा है, मार्केट कितना कमा रहा है 1.4, ये है one point, one point four five five eight, market वाले इतना कमा रहे हैं और मुझे इतना कमाना चाहिए था। इसका मतलब कि मैं कितना एक्स्ट्रा कमा रहा हूं, क्योंकि रिस्क थोड़ा सा ज़्यादा, नो डाउट स्टैंडर्ड डेविएशन ज़्यादा है, तो भाई मेरे से ज़्यादा भी तो रिस्क मैंने रिस्क है तो रिटर्न भी तो ज़्यादा होना चाहिए। It means उसने इसका सॉल्यूशन कैसे कर रखा, उन्होंने इनका सॉल्यूशन कैसे कर रखा, इन दोनों के बीच का डिफरेंस ले लिया, मतलब ये सेकेंड वाला पार्ट बिल्कुल एम्बिगस है। It means उसने क्या कर रखा, RM माइनस जो आपने एवरेज रिटर्न निकाला, बस ये कर रखा। इस पॉइंट पे तो थोड़ा सा खेले, ये पॉइंट मुझे समझ में ही नहीं आया, मैं सीधी कि उसने आ, आपके प्रैक्टिस मैनुअल ने, सॉरी सजेस्टेड ने ऐसा क्यों कर रखा है। उन्होंने बोला कि मुझे इतना कमाना है रिस्क को देखते हुए और मार्केट वाला इतना कमा रहा है, it means no doubt कि मुझे ज़्यादा रिटर्न चाहिए चाहिए। ये दो पॉइंट थे, लेकिन अगर मैं कहूँ पहला वाला पॉइंट थोड़ा लॉजिकल था, फार्मा नेट selectivity मॉडल का क्वेश्चन था, दूसरे वाले पॉइंट में थोड़ा सा प्रॉब्लम है, पर आपको फार्मा नेट selectivity अब पूरा ही पढ़ना पड़ेगा, अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। ये क्वेश्चन नया आया था, कहीं भी बुक में कवर नहीं है, तो प्लीज़ सेकंड वाले पॉइंट में तो आपको याद करना पड़ेगा। फर्स्ट वाला पॉइंट अगर ऐसा आ जाए तो आपको यही दिखाना पड़ेगा। फर्स्ट वाला पॉइंट तो लॉजिकल है, इसके लिए पूरी की पूरी क्लास लगने वाली है, ठीक है। Thank you, अगले क्वेश्चन में फिर मिलते हैं।